Hello students, welcome in the online classes of MDN School Kalayat. As you know, we are on second lesson of Home Science of 11th class. आज हम 11th class का Home Science का सेकंड लेसन में लघु उत्तरात्मक क्वेश्चन पढ़ेंगे, जो हम कंटिन्यू पढ़ते आ रहे हैं। हमारा क्वेश्चन है, क्रियात्मक विकास को तेज करने हेतु सुझाव दीजिए। क्रियात्मक विकास को तेज करने हेतु निम्न सुझाव दिए जा सकते हैं। चलना, फिसलने वाले फर्श पर शिशु न चलाना, शिशुओं को नंगे पांव चलने देना, शिशु से दो कदम दूर घुटनों के बल बैठकर बाजू फैलाकर उन्हें चलने हेतु उत्साहित करना। बैठना, बच्चों को अकेला न छोड़ें, बच्चों के इर्द गिर्द कपड़ों का घेरा बनाकर रखें, बच्चों को ज़मीन पर टांगों को खोलकर बिठाया जाना। खड़े होना, फर्नीचर स्थिर हो ताकि बच्चा जब उठने की उसके सहारे के साथ कोशिश करे तो वह उतरे नहीं। खड़े करने हेतु नुकसान पहुंचाने वाली रस्सियों का प्रयोग न करें। रेंगना, बच्चों को चुभने वाली चीज़ों से बचा कर रखें। बच्चों को घुटनों को घसीटने से बचाने बचाने हेतु उन्हें हल्के पजामों को पहना कर रखें। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक विकास से आप क्या समझते हैं? सामाजिक विकास एक व्यक्ति के संपूर्ण जीवन में होने वाले निरंतर सामाजिकरण की प्रक्रिया है। सामाजिक विकास व्यक्ति में विशिष्ट सामाजिक कौशलों को प्राप्त करने के लिए आवश्यक होता है, जिससे प्रभावपूर्ण सामाजिक संबंधों व विकास में सहायता मिलती है। सामाजिक विकास या संयोग से नहीं होता, बल्कि यह एक काल व प्रक्रिया है जिसमें चेतन प्रयासों, पर्याप्त अभिप्रेरणा तथा उपयुक्त अवसरों की आवश्यकता होती है। चाइल्ड के अनुसार सामाजिक विकास वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति में उसके समूह मानदंडों के अनुसार वास्तविक व्यवहार का विकास होता है। हारलोक के अनुसार सामाजिक विकास का अर्थ सामाजिक प्रत्याशाओं के अनुसार व्यवहार करने की योग्यता को अर्जित करना है। संवेगों के प्रकारों का वर्णन कीजिए। संक्षेप में संवेगों को मुख्य रूप से निम्नलिखित दो वर्गों में बांटा जा सकता है, सकारात्मक संवेग, नकारात्मक संवेग।
जो संवेग व्यक्ति तथा समाज के लिए लाभकारी होते हैं, उन्हें हम सकारात्मक संवेग के वर्ग में रखते हैं, जैसे प्रेम, सृजनात्मकता, प्रसन्नता आदि के संवेग। जो संवेग व्यक्ति और समाज के लिए लाभदायक नहीं होते, उन्हें हम नकारात्मक संवेगों के वर्ग में रखते हैं, जैसे क्रोध, ईर्ष्या, भय, अप्रसन्नता इत्यादि। उपरोक्त वर्गों से हमें यह अनुमान कदापि नहीं लगा सकते कि हर परिस्थिति में सकारात्मक संवेग ही उपयोगी होंगे और नकारात्मक संवेग अहितकर होंगे। कई परिस्थितियों में नकारात्मक संवेग उपयोगी और सकारात्मक संवेग हानिकारक भी सिद्ध हो जाते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालकों के संवेगों की महत्वपूर्ण विशेषताओं का वर्णन कीजिए। बच्चों के संवेगों से संबंधित विशेषताएं निम्नलिखित है। जो बालकों के संवेग तीव्र होते हैं और जो बालकों का संवेगों का रूप अक्षण अक्षण में बदलता रहता है। कहने का अर्थ है जो बालकों के संवेग हैं वह तीव्र होते हैं यानी तेज होते हैं, और जो बालकों के अंदर जो संवेग का रूप अक्षण अक्षण में क्या है, पल पल भर में क्या है, बदलता रहता है। बालकों के संवेग बार बार होते हैं। बालकों के व्यक्तिगत भिन्नता के कारण उनकी संवेगात्मक अनुक्रियाएं भी भिन्न होती हैं। कहने का अर्थ है जो बालकी बालकों की जो व्यक्ति की भिन्नता है उसके कारण क्या है, संवेगात्मक अनुक्रियाएं भी भिन्न होती हैं, अलग होती हैं। बालकों के संवेग उनके व्यवहार के लक्षणों द्वारा जल्दी पहचान में आ जाते हैं। कहने का अर्थ है जो बालकों के अंदर संवेग हैं, जो बालक व्यवहार करता है और जो उसके व्यवहार के कारण उसके जो लक्षण होते हैं, उन लक्षणों के द्वारा हम जल्दी ही पहचान में आ जाते हैं बालकों के संवेग। और बालकों के संवेगों की शक्ति में अंतर आता रहता है। बालकों की संवेगात्मक अभिव्यक्तियों में भी अंतर आता रहता है। समाजीकरण का क्या अर्थ है? समाजीकरण का अर्थ बच्चा जन्म के समय केवल रक्त, मांस, हड्डी का एक जीवित पुतला मात्र होता है। कहने का अर्थ है जब बच्चे का जन्म होता है, बच्चे को समाज के बारे में कुछ नहीं पता होता, वो सिर्फ केवल एक रक्त, मांस, हड्डी का एक जीवित पुतला मात्र होता है। उसमें न तो उसे कोई सामाजिक गुण होता, न ही कोई समाज विरोधी गुण। कहने का अर्थ है भी जब बच्चा जन्म लेता है तो बच्चा को समाज के बारे में, समाज के गुण के बारे में, अवगुण के बारे में बच्चे को कुछ नहीं पता होता। धीरे धीरे समाज और संस्कृति के बीच पलते हुए वह उसी प्रकार का व्यवहार करने लगता है जिस प्रकार का व्यवहार समाज के अन्य सदस्य करते हैं। कहने का अर्थ है जब बच्चा धीरे धीरे बड़ा होता है तो वह समाज और संस्कृति के बीच पलने लगता है तो उसी प्रकार के व्यवहार करता है भी जिस प्रकार के समाज में और अन्य सदस्य करते हैं, वह समाज के अनुसार अनुसार अपने आप को ढालने लगता है। अतः जिस प्रक्रिया द्वारा प्राणी सामाजिक प्राणी में बदलता है उसे सामाजिक करण कहते हैं। कह, कहने का अर्थ है जिस प्रक्रिया के द्वारा प्राणी क्या है, समाज के अनुसार ढलता है और सामाजिक प्राणी में बदलता है, उसे समाजीकरण कहते हैं। सरल शब्दों में हम कह सकते हैं कि समाजीकरण का अभिप्राय सीखने की उस प्रक्रिया से है जिसमें जन्म के बाद जैविकीय व्यक्ति क्रमशः सामाजिक गुणों को सीखने के परिणाम स्वरूप एक सामाजिक प्राणी या मानव के रूप में परिवर्तन होने लगता है। कहने का अर्थ है जब बच्चे का जन्म होता है वो धीरे धीरे क्या है, सामाजिक गुणों को सीखने के, सामाजिक गुणों को सीखता है और धीरे धीरे क्या है, एक सामाजिक प्राणी या मानव में परिवर्तन होने लगता है। अर्थात यह एक प्रकार का सीखना है जिसके द्वारा बालक उन मांगों के अनुरूप कार्य करता है और जो उसे समाज में अपेक्षित है। क्या कहने का अर्थ है, बालक उन समाज के अनुसार ही कार्य करता है। अतः समाजीकरण में एक और व्यक्ति विशेष होता है, दूसरी ओर सामाजिक मूल्य और मान्यताएँ। कहने का अर्थ है समाजीकरण में एक तो व्यक्ति महत्वपूर्ण विशेष होता है, दूसरी ओर क्या होता है, सामाजिक मूल्य और जो मान्यताएँ हैं। व्यक्ति विशेष की इन मूल्यों और मान्यताओं तक पहुँचने की चेष्टा या कोशिश ही क्या है, समाजीकरण कहलाती है। कहने का अर्थ है जो व्यक्ति जो विशेष प्रकार के जो मूल्य हैं, मान्यताएँ हैं, उन तक पहुँचने की जो चेष्टा करता है, कोशिश करता है, वही क्या है, समाजीकरण कहलाती हैं। संक्षेप में समाजीकरण सामाजिक व्यवहार को सीखने की प्रक्रिया को कहते हैं। पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत का महत्व बताओ। ज्ञानात्मक योग्यताओं की विकास प्रक्रिया को जानने के पश्चात उनके बौद्धिक विकास में सहायता मिलती है। पियाजे का मानना है कि बच्चे के लिए माता पिता का प्यार और अंतःक्रियाएँ दोनों ही जीवन के प्रथम दो वर्षों के लिए आवश्यक होती हैं। पियाजे ने उद्दीपन की अधिक मात्रा प्रदान करने के महत्व पर अधिक बल दिया है। इन उद्दीपनों में दोनों प्रकार के उद्दीपन अर्थात भौतिक और बौद्धिक उद्दीपन शामिल हैं। इन उद्दीपनों के रंग, आकार, स्वरूप और उनकी गति आदि में परिवर्तन भी आवश्यक होता है। पियाजे के विचारों को निम्न रूप से संक्षिप्त स्वरूप प्रदान कर सकते हैं। जीवन के प्रथम दो वर्षों में बच्चों के बौद्धिक विकास के लिए माता पिता का प्यार और अंतःक्रिया आवश्यक है। उद्दीपन की मात्रा अधिक होनी चाहिए। बच्चों को भौतिक और बौद्धिक उद्दीपन प्रदान करने चाहिए। संवेदनात्मक उद्दीपन संवेदनात्मक उद्दीपन प्राप्त करने वाले बच्चों का बौद्धिक विकास तीव्र होता है। पियाजे के अनुसार इस विकास का बोझ बच्चों पर अधिक नहीं पड़ना चाहिए। बच्चों को बौद्धिक उद्दीपन प्रदान करने चाहिए। ये उद्दीपन उनकी आयु स्तर के अनुसार हो। बच्चों को उनके आयु स्तर से अधिक का कार्य करवाना समय व्यर्थ गंवाना होगा। बच्चों के ज्ञानात्मक विकास को समझने के लिए भिन्न आयु स्तर के बच्चों से भिन्न भिन्न प्रश्न पूछे जाएँ। पियाजे के अनुसार बुद्धि वातावरण के साथ सामंजस्य यानी तालमेल स्थापित करने की प्रक्रिया है। संज्ञानात्मक विकास में वातावरण एवं माता पिता की क्या भूमिका है? संज्ञानात्मक विकास में वातावरण एवं माता पिता की महत्वपूर्ण भूमिका है। संज्ञानात्मक विकास, संज्ञानात्मक विकास के दौरान किशोरों का दृष्टिकोण तीव्र आलोचना युक्त हो जाता है तथा उनकी उस प्रवृत्ति के कारण किशोर अपने बड़ों तथा माता पिता में ही कमियों को चिन्हित करने लगते हैं। इन आचला आलोचनाओं के कारण किशोरों तथा माता पिता के मध्य तनाव तथा विवाद की स्थितियाँ उत्पन्न हो जाती हैं। ऐसे में माता पिता को किशोरों के इस सामायिक परिवर्तन को समझाते हुए वातावरण को शांतिपूर्ण बनाए रखने की कोशिश करते हुए स्नेहपूर्वक किशोरों को उचित अनुचित तथ्यों के बारे में समझना चाहिए। संज्ञानात्मक विकास के साथ साथ किशोरों की सृजनात्मक का भी विकास होता है। ऐसे में माता पिता को किशोरों के लिए ऐसे वातावरण उपलब्ध कराने चाहिए जिसमें वे अपनी सृजनात्मक का अधिकतम विकास कर सके। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, संज्ञानात्मक विकास से क्या तात्पर्य है? बालक की मानसिक योग्यता संज्ञानात्मक विकास को कैसे प्रभावित करती है? संज्ञानात्मक विकास से तात्पर्य है कि किशोर संज्ञानात्मक विकास के चतुर्थ सोपान पर होते हैं, जिसे अमूर्त सक्रियात्मक अवस्था या औपचारिक सक्रियात्मक अवस्था करते हैं। यह अवस्था 11 से 17-18 वर्ष तक की होती है। संज्ञानात्मक विकास के दौरान किशोर परिकल्पना ढंग से समस्याओं पर विचार करने लगते हैं तथा बातों की सूक्ष्मता, संबंधितता, क्रमबद्धता आदि को समझने लगते हैं। संज्ञानात्मक विकास के साथ साथ किशोर स्वयं की एक अनोखी सी भाषा विकसित कर लेते हैं, जिसमें हिंदी अंग्रेजी का संगम होता है। एक ही वाक्य का कुछ अंश वे अंग्रेजी में कहेंगे तो शेष वाक्यांश हिंदी में, जैसे let us go for a picnic, बहुत मज़ा करेंगे। वे अपने शिक्षकों व बड़े बुजुर्गों के नए नए अनोखे नाम निकालते हैं, जैसे कड़क शिक्षक को भयंकर, सदैव डांटते रहने वाले शिक्षक व माता पिता को बादल बिजली जैसे कई नाम देते हैं। बोर होना, मूड ठीक नहीं होना जैसे वाक्यांश उनके मुख्य स्वादों में से है। आज हम यहीं तक पढ़ेंगे। जो क्वेश्चन मैंने आपको पढ़ाए हैं आप उन क्वेश्चनों को अच्छे से लर्न करोगे। Thank you students, have a nice day. घर पर रहें, सुरक्षित रहें।